एक मिलिनियर की suspicious डेट हो जाने के पार सारे लोग उसकी property की पीछे थे एक insurance की investigator ने investigation स्टार्ट की और सब कुछ चीज़े सामने आने लग जाती है actual killer कौन था? डेट की पीछे क्या mystery थी? यह आज की movie Wild Thing 2 में हम देखेंगे actual में part 1 और part 2 में कोई भी relation नहीं है फिर भी आप अगर part 1 देखना चाहते हो तो इसकी link में ने description में डाल दिया है अगर आप कोई वीडियो अच लगता है तो प्लीज इससे like और comment ज़रू कर दीजेगा यह movie अलग-अलग twist and turns के सारा आती है तो अंदर इस वीडियो को ज़रूर देखेगा अपिना किसी दरी के explanation स्टार्ट करती है movie स्टार्ट होती है और हमारे man character जिसका नामे Britney एक crocodile के lake पर आई हुई थी actually अभी-भी उसकी mother ने इसी lake में suicide की थी वो अपनी mother को miss कर दिया तो इस जगा पर आकर उसे याद कर दिया इसके बाद वो अपनी school में आई यहाँ पर कुछ police officers थे जो सारे student को कुछ information देना जाते थे detective Morris ने सबसे का कि आपको party करनी चाहिए पर कुछ limit में इसमें अगर आपने substance abuse किया यानि कि drugs विकिरा किया तो इसके अंजाम बहुत ही गलत हो सकते है उसने एक doctor भी liar हुआ था doctor का नाम था Jillian Julian सबको बताता है कि किस तरीके से drugs की वज़े से लड़कों की date होती है इसके बारे में वो details दे रहा था सबको डराने की कोशिश कर रहा था या आप बस student उसका भी मजाग उड़ाते है student में एक लड़की थी जो हमारी और एक main character है इसका नाम है Maya Maya Julian से पुछती है कि जब किसी की dead body मिल दिये तो उसके identification आप कैसे करते हो Julian ने उसे कहा कि हम उसके dental records से करते है आज किसी भी student का lecture सुनने का mood नहीं था क्योंकि आज लटकियों का volleyball का match है और सारे लोगों को वही देखना था ये match होता है और इसमें Britney खेल रही थी और उसी की वज़े से वो match जीत गया अब इसका celebrate करने के लिए सारे लोग Britney की घर पर आते कि आपर सारे लोग बहुत ज़्यादा enjoy कर रहे थे Britney ज़रा वरीड थी कि अगर उसके घर का कोई नुकसान हुआ तो उसके stepfather उस पर बहुत ज़्यादा गुसा होंगे घर में अलग-अलग cameras लगे थे तो इससे वो सब पर नज़र रखती है एक लड़का उसकी मदर की फोटो पर draw करने लगया था उस पर गुसा हो गए उससे रोकने की कोशिश करती है वो कितना भी try करे फिर भी इस party को रोक नहीं सकती थी वो अपसेट होकर अपने रूम में चली गई पर वहाँ पर माया थी माया उसे भुश्टिक मुझे एक बात बताओ तुम्हारी मदर ने इस millionaire से शादी क्यों की सब को पता था इसके बहुत सारे चक्कर थे क्या सिर्फ पैसो के लिए अगर यही बात थी तुम भी किसी millionaire के साथ शादी कर लो तुम्हें कभी भी किसी भी चीज की वरी करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी एक्च्वल में स्कूल में एक दुसरे को हेट करते है इन दोनों में जगड़ा हो गया और माया यहा से चली जाती है थोड़ी दिर में बृटनी के स्टेफ फादर जिनका नामे नाइल्स एक घर पर पहुँच गया यह जल्दी से सब को घर से निकाल देते है वो बृटनी पर गुसा थे तो कहते हैं तुम भी तुमारी मदर की तरह बहुत घटिया हो आज रात बृटनी अचनक से बाहर से कुछ आवाज सुन दिये तो उसकी नीन खुल गई उसने जाकर अपने सेकुरिटी कैमेरेस चेक किये वहाँ पर ओ देखती है नाइल्स को एक आदमी धमका रहा था नाइल्स को मार कर वो आदमी चला गया तो बृटनी नाइल्स के पास आई वो उसे बुच्छती कि वो था कौन पर नाइल्स उसे कुछ भी नहीं बताता नाइल्स ने उसे का कि अब मैं दो-तीन दिनों के लिए बाहर जाने वाला हूँ पर क्या मैं तुम पर ट्रस्ट कर सकता हूँ पिटनी कहती है कि अफकोस आप कर सकतो और वो उने डाड बुलाती है पर नाइल्स ने क्लेर किया कि मैं तुम्हारा स्टेप डाड हूँ कलरा जो भी हुआ था ये बृटनी अपने फ्रेंड को बताती है वो नाइल्स के लिए बहुत ही वरीर थी तब इस स्कुल में उसे प्रिंसिपल के ओफिस में बुलाया जाता है और यहाँ पर दो डिरेक्टिव से उसे पता चला कि नाइल्स का प्लेन क्रैश हो चुका है उसे बहुत बुरा लगा क्योंकि इस वर्ल्ड में सिर्फ नाइल्स से उसका अब खैल रखता था करने के लिए टेरेंस वह आया हुआ था वो इसके बारे में मौरीस से बात करता है पर मौरीस ने उसे क्लेर कर दिया यह सिर्फ एक एक्सिड़न्ट है इसमें ज्यादा डीब जाने की जरूरत नहीं है टेरेंस मौरीस से गयाता है कि चीजे सिम्पल लगती है पर उतनी सिम्पल होती नहीं टेरेंस हर एक चीज़ पर शक करता है एक्सिदन की इन्वेस्टिकेशन में ने पता चला कि प्लेइन में कुछ राट्स थे इन राट्सने प्लेइन की वाईरिंग को कट कर दिया था तो इसी वज़े से एक्सिदन हुआ मौरिस को शक जाता है कि किसी ने करवाय हो सकता है तो इसी के बारे में बात करने के लिए वो बिटनी के पास आया उसे एक्सिडन्ट के पीछे का रीजन बताता है और पुछता है कि नायल्स के कोई दुश्मन थे क्या कोई कर सकता है बिटनी अपने फ्रेंड के साथ तो फ्र विल को लेकर मिटिंग थी इसमें बिटनी को पता चला कि नाइल्स ने बिटनी के लिए सिर्फ 25,000 डॉलर इस तरीका का प्लान क्रेट किया है वो इतने कम पैसों में सही से जी नहीं सकती है वो डिस्टब होके वो पूछती है क्या कोई और प्लान नहीं कमपनी के लॉयर ने क कि उसकी सारी प्रॉपपरट्य अब रेक्स को चली जाती अगर उसका प्रॉपर बेटा या बेटी होता तो सारी प्रॉपरट्य उसे जाती की जाती ह destruction के वीन इन शीज़ों के बारे में स्कूल दिखा जा माया भी इस पर काम कर रही थी तो उसे पता चला कि अगर नायल्स का कोई बेटा या बेटी होते तो सारी प्रॉपर्टी उसे जाती उसे फिर एक आइडिया आता है आज डिरेक्ट्रू मौरिस को जो आदमी नायल्स को धमकाने के लिए आया था उसके बारे में एक लीड मिली अगली दिन जब सब कुछ फाइनलाइज करने के लिए ब्रिटनी कोर्ट्रू में पोची तो वहाँ पर बहुत सारे लोग थे अंदर जाने के बाद उसे पता चलता है कि माया कहे रही थी कि अक्चुल में नायल्स उसके फादर थे ब्रिटनी इस बाद पर बहुत जादा गुस्सा हो जाती है कोर्ट में उस पर हमला करने की कोशिश करती है इस बाद से जज दंग आके और अगले दिन वो हीरिंग करने का डिसाइड करते है इस सब के बारे में टेरेंस को भी पता चल गया अगली दिन कोड में माया ने का कि मेरी मदर नायल्स के लिए काम क्या करती थी वो पहले तो उसे इगनौर करता था पर एक दिन उसके साथ वो इंटिमेट हो गया इसके बाद मेरी मदर प्रेगनेंट हो गई थी नायल्स ने उसे अब़ोर्शन करने के लिए बहुत सारे पैसे दिया मेरी मदर क्रिशन थी तो उसने अबोर्शन नहीं करवाया नाइल्स ने मेरी मदर को बहुत सारे लेटर्स लिखे थे ये सारे लेटर्स माया कोड में सब्मीट कर देती है जज ने देखा और वो कहते हैं हम अब DNA टेस्ट करवाएंगे इस DNA टेस्ट को परफॉर्म करने वाले डॉक्टर का नाम था जूलियन ये वही डॉक्टर है जो पहले इनके स्कूल में आया था टेरेंस आकर फे जूलियन से भी मिल लेता है कहता है रिजल्ट आने के बाद सबसे पहले मुझे ही पता ना आज रात ब्रिटनी जब घर पर आई तो नायल्स को जिस आदमी ने धमका हुआ था वो ये आदमी ब्रिटनी को भी धमकाता है कहता है नायल्स के मर जाने के बाग उस पर जो हमारा सेवन मिलियन डॉलर्स का लोन था ये गायब नहीं हो जाता अब इस सारे पैसे तुम्हें पे करने पड़ेंगे ब्रिटनी इस बात से बहुत जादा डर गई थी अगली दिन कोर्ट में डियने टेस्ट का रिजल्ट पताया जाता है तो इसमें पता चला कि माया ये नायल्स की बेटी है सारी प्रॉपर्टी अब उसे मिल जाएगी ब्रिटनी इस बात से बहुत जादा अपसेट थी पर रात में जब उसने टिवी ओन किया तो जो आदमें उसे धमकानी के लिए आया था उसे डिरेक्ट टू मौरीस ने अरेस्ट कर लिया फाइनल उसे कुछ राहत मिलती है रात में टेरेंस रैट्स के डॉक्टर के पास आया उसे उसे पता चला कि जो रैट प्लेन में थे ये अलग नसल के रैट्स थे ये अपनी दातों से किसी भी चीज़ को तोड़ सकते थे ये बहुत उचाई से भी गीरे फिर भी ये जिन्दा रहते थे मतलब इनकी सर्वाइबल स्किल बहुत ही अच्छी थी टेरेंस कन्फर्म हो जाता है कि नायल्स को मारने का एक किसी ना किसी का तो प्लैन था इसे के बैरलल में हम देखते कि बिटनी से मिलने के लिए माय आई ये दोनों मिलकर सेलिबरेट कर रहे थे ये दोना एक दुसरे को किस करने लगते तब ही वहाँ पर जुलियन आया जुलियन कहता है कि अब तक हमारे पास पैसे आये नहीं है हमें सावधान रहना पड़ेगा इसका मतलब है ये तीनों के तीनों इस प्लान में शामिल थे जुलियन ने डिने टेस्का इंचाज था तो इसलिए वो फेक रिजर्ट ला सकता था नायल्स के कमपनी की वज़े से बिटनी को कुछ भी प्रॉपर्टी नहीं मिलती तो यही प्रॉपर्टी पाने के लिए उसने माया के साथ मिलकर डॉक्टर जुलियन के साथ मिलकर इस सारा प्लान किया था इस विक्टरी को सेलिबरेट करने के लिए ये तिनों इंटिमेट हो जाते है अगली दिन बृटनी अपनी मदर को याद करने के लिए लेक पर आई हुई थी पर टेरेंस वहाँ पर पहुँचाता है वो अपने आपको इंट्रडूस करवाता है कहता है तुमारे फादर की डेथ रैट्स की वज़े सुई थी क्या तुमारे घर में रैट्स की कोई प्रॉलम्स है वो उसे अलग-अलग क्वेशन पूछ रहा था इन सारे क्वेशन की वज़े से बृटनी ज़रा प्रेशर में आके वो जल्दी से स्कूल आई और माया से वो बात करती है वो बहुत ज़ादा डर चुगी थी माया उसे कहती है कि टेरेंस को कुछ भी पता नहीं है तुमें डरने की कोई भी ज़रूत नहीं है तुम इस तरीके से मुझसे पॉब्लिकली नहीं मिल सकती सारी जीजों को हम हैंडल कर लेंगे रात में टेरेंस जुलियन के पास पोच गया वो नाइल्स के वारे में उसे भी अलग-अलग वेशन पूछ रहा था इसकी वज़े से जुलियन भी बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाता है वो डारेकली माया के पास पोचा ब्रिटनी उसे समझाती है कि टेरेंस सिर्फ तुमारी दिमाग के साथ खेल रहा है तुम अपने आपको कंट्रोल में रखो और सोचो कि हमें 70 मिलियन डॉलर मिलने वाले हैं वो फिर उसके साथ इंटिमेट होने लग गी टेरेंस ने एक्च्वल में जुलियन का पीछा किया था उसे इन दोनों के बारे में पता चल जाता है वो जब इन दोनों को देख रहा था तो अचानक से एक आदमी ने पीछे से उस पर गन लगा दी टेरेंस उसे कहता है कि मैं इंशॉरंस का इन्वेस्टिकेटर हूँ माया को बहुत सारी प्रॉपरेटी मिलने वाली है तो इसे को में इन्वेस्टिकेट कर रहा था वो आदमी कहता है कि माया के फादर तो इतने अमेर नहीं थे और उन्हें मरे हुए एक साल हो चुका है अब माया को क्यों पैसे मिलेंगे इसमें टेरेंस इंटरेस्टेड हो गया पुछता है उसके फादर की ग्रेव कहाँ पर है वो जाकर उसे देख आया वावर उसने नोटिस किया कि इस ग्रेव को अभी-अभी डिक किया गया था अगली दिन माया कि नाइल्स की कंपनी के लॉयर के साथ मीटिंग हुई उससे सारे पैसे मिल जाते है वो बहुत जादा खुश थी तभी उसने डारेक्ली ब्रिटनी को कॉल कर दिया वो गहती है कि जूलियन बहुत जादा डर रहा था हमें उसके बारे में कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा उसने उसे एक लोकेशन दी जहाँ परे दिनों रात में मिलने वाले है ब्रिटनी और माया वहां मिले और माया के हाथ में गन थी माया ब्रिटनी से कह रही थी कि हमें जूलियन को मारना पड़ेगा वरना वो कुछ ना कुछ तो गड़बर कर देगा जूलियन एक्चुल में हारवर्ट से मेडिकल डॉक्टर बना हुआ था पर अपनी ड्रक्स की आदत की वज़े से उसकी सारी क्रेडिविलिटी चली गई थी फिर से इसी वज़े से ओगडबड कर सकता है तो इसी वज़े से माय उसे मारना चाहते थी जब जूलियन वहाँ पर पहुचा तो उसे शूट करने की वो कुशिश करती है वे बिटनी ने उसे बचा लिया जल्दी से वो वहाँ से भागने लग गया उसे लग रहा था कि बिटनी भी उसे मारने की कुशिश कर रही है तो जूलियन ने उसे पीछे से पकड़ लिया उसे मार रहा था तब ही माया उसे शूट कर देती है बृटनी इस बात से बहुत जादा डिस्टब हो गई थी माया उसे समझाती है तुम्हारी मदर की सुसाइड को हम इस तरीके से जायर नहीं होने दे सकते हैं ये दोनों फिर जूलियन की बॉड़ी को जिस लेग में बहुत सारे क्रोकोडाइल से यहाँ पर डालने वाले थे पर अचानक से उन्हें पुलिस की आवाज आती है रात में हर जगा पर घुमते हुए एक पुलिस आफिसर यहाँ आया हुआ था माय उससे बात करती है उससे पुछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो माय ने कहाँ कि मेरे फ्रेंज के साथ में यहाँ आई हुई थी वो मुझे यही छोड़कर चले के बृटनी जूलियन की बॉड़ी को काड़ने वाली थी पर जूलियन अभी भी थोड़ा सा जिन्दा था वो बृटनी को मार रहें की कोशिश करता है तो बृटनी जोल से चिलाती है उसने फाइनली जूलियन को पुरी तरीके से मार डाला पर यह सारी चीज़े पुलिस आफिसर ने सुन ली थी वो आसपास जोड़ने की कोशिश करता है पर उसे कोई भी मिलता नहीं फाइनली वो माया को घर तक लिफ्ट दे देता है फाइनली बृटनी जूलियन की बॉड़ी को ठिकाने लगा देती है उसकी गाड़ी छोडने के लिए उसके घर तक पहुँच गए टेरेंस भी केस की इन्वेस्टेशन करता-करता जूलियन की घर पर पहुच गया था उसने बृटनी को देखा तो बहुत ही सस्पिशेस थी है उसके फेस पर खून था बृटनी के घर पर जाने के बाद उसने जूलियन की गाड़ी को चेक किया टायर्स पर उसे मर्ड मिला उसने फिगर आउट कर लिया था कि जूलियन की बॉड़ी के साथ बृटनी ने क्या किया होगा वो अगली दिन लेक के पास डिरेक्टिव मॉरिस को भुलाता है सारी चीज़े चेक करने के लिए कहता है डिरेक्टिव ने सारा लेक देखा पर उन्हें कही भी बॉड़ी नहीं मिलती वो अब टेरेंस पर बहुत जादा गुसा था उससे कहता है मेरा टायम वेस्ट मत करो और जल्दी से इस टाउन से निकल जाओ टेरेंस फिगर आउट नहीं कर पाता फाइनले उसे जूलियन के बलड के क्लाथ मिल गए वो फिर रात में बृटनी और माया के पास आया वो कहता है कि तुम्हारा प्लैन तो बहुत अच्छा था पर फिर भी तुम पकड़े गए टेरेंस इन दोनों को ब्लैक मिल करता है कहता है कि अब मुझे हाफ पैसे चाहिए वरना मैं सारी चीज़े ड्रीट टू को बता दूँगा ये दोनों मान ने रही थी पर टेरेंस ने सरसूज में ड्रीट टू को कॉल लगा तो मान जाते है मायों से बुच्छती है कि सारी चीज़े तुम सिर्फ पैसो के लिए कर रहे थे टेरेंस कहता है कि मैं दस साल से इस काम को कर रहा हूँ पर मैंने सिर्फ एक की चीज़ देखिए कि अमेर लोग अमेर होते जाते है मुझे इससे कुछ भी बेनिफिट नहीं होता इनकी जब एक कन्वर्सेशन हो रही थी तब हम नोटिस करते हैं बृटनी ये सारी चीज़े रेकॉर्ड कर रही थी वो थोड़ी देर में इनके पास आई पर उसके पास गन है टेरेंस बहुत ही डर गया था वो कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो बृटनी ने गोली चला कर माया को मार डाला टेरेंस बहुत दी शौक में था बृटनी उसे कहती है अगर तुम अपने पैसे पाना चाहते हो तो इसके लिए तुमें काम करना वड़ेगा ये माया की बॉड़ी गाड़ी में डालते है और इसको ठिकाने लगाने की फिर से लेक पर जा रहे थे सिगनल पर आने के बाद टेरेंस के गाड़ी की पीछे एक पुलीस की गाड़ी आई वो बहुत डर चुका था इस मोके का फाइदा उठाकर बिटनी गाड़ी से निकल गई वो एक फोन बूद पर जाकर पुलीस को इनफार्म कर देती है ये टेरेंस के गाड़ी में एक बॉड़ी है वो पकड़ा किया उसे पुलीस स्टेशन में लाया किया वो सारी चीज़े पुलीस को समझाने की कोशिश करता है पर मौरीस उस पर बिलिव नहीं करता क्योंकि अल्डेडी उसमें उसे फसाने की कोशिश की थी ऐसा उसे लगता है जो बाते टेरेंस और माया कर रहे थे ये सारी बाते बृतनी ने रिकॉर्ड की थी और इसकी टेप पुलीस टेशन में भीज़ दी है इससे साब साब पता चल जाता है ये टेरेंस नहीं माया का मर्डर किया है टेरेंस ने सब कुछ बाते समझाने की कोशिश की पर उसके कोई भी नहीं सुनता तब ही हम देखते है कि टीवी पर नाइल्स की बारे में न्यूज आई हम पता चलता है कि नाइल्स पर सेवन मिलियन डॉलर्स की डेप थी और ये पैसे भी उसने कुछ गुंडों से लिये थे टेरेंस को अप्शक गया कि शायद नाइल्स अभी भी जिन्दा है बेचारी की बात कोई भी नहीं सुनता हम डारेक्ली ब्रिटनी को प्लेन में देखते है और प्लेन में नाइल्स था एक्चॉल में प्लेन में जो बॉड़ी पुलीस को मिली थी ये माया के फादर की थी जिनकी डेथ एक साल पहले हो चुकी थी ग्रेव में से उनकी बॉड़ी को निकाल कर उन्होंने प्लेन में डाल दिया था ये सारा जो प्लेन था ये नाइल्स और ब्रिटनी ने मिलकर किया था नाइल्स अपने कंपनी की वज़े से सारी पैसे ब्रिटनी को नहीं दे जकता था और इसके opposite उस पर 7 million dollars का गुंडों से लिया हुआ लोन था उसकी जान खत्रे में थी इसी वज़े से उसने सारा plan किया वो Britney पर बहुत जादा खुश हो जाता है Britney भी अब अपना सारा record clear करना चाहती थी अगर सबको लगा कि वो भी मर चुकी है तो उस पर किसी को भी शक नहीं आएगा अब इस plane से कुद कर इस plane को भी crash करने वाले थे इसे सबको लगेगा कि Britney की date हो चुकी है Britney Niles को एक parachute देती है पर Niles उस पर suspicious था तो Britney ने अपना parachute उसे दे दिया Niles कहाता है कि तुमारी मदर इतनी smart नहीं थी पर तुम बहुत smart हो जब वो plane में से कुदने वाला था तो Britney कहती है पहला parachute जो मैंने तुमें दिया था तुमें वही पहनना चाहिए था वो उसे लाद मारकर plane से नीचे गिरा देती है उस parachute में papers भरे थे तो इस वज़े से उसकी नीचे गिरिकर डेत हो जाती है Britney भी parachute से नीचे आई तो नीचे उसकी मदर उसका wait करी है उसकी मदर की suicide भी उन्होंने stage की थी अब finally में पता चला कि प्लान उसकी मदर और उसका मिल कर था slowly slowly सारे लोगों को इन्होंने recruit किया था अब finally एक new country में जाकर इस दोनों enjoy कर रहे थे last scene में हम देखते हैं कि Britney ने अपनी मदर के लिए एक drink लाया मदर कहती है कि यह drink ज़रा strong है Britney के look से हमें पता चलता है कि उसने अपनी मदर को भी मार डाला यही इसी moment पर यह movie end हो जाती है movie के according पैसों के लिए world में हम किसी को भी trust नहीं कर सकते है तो इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा यह बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो please इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमों के साथ तब तक ले thank you और आप अपने आपका खैल रखिया